नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सीमा बोरा आज हम आपको बताएंगे कि तुबह के आलस्वन को कैसे दूर भगाएं और सरीर में चुष्टी और इस्पूर्ती लाएं दोस्तों आलस् 뉴스 मनुशी का सब्सके बड़ा सत्रु है आलशी व्यक्ती जीषण में कभी भी सफल नहीं हो सकता है बदल्ता वातावरन या हम कहें कि सर्द्यों का वातावरन बहुत सारा आलस्पन लेकर आता है और जिसतों कई बार मनुशी को आलस्वास्टी के अधे कारुड होते हैं जैसे अच्छी नीजभन ले पाने के कारण बदलते वातावरण के प्रभाव के करण या इन योगा भ्यास्तों को कैसे प्रैक्टिस किया जाता है सुबह उर्ते ही आप पदमासन या सुखासन में बैठ कर अपने दोनों हाथों को इंटरलॉक करके आपने ऐसे स्वांस भरते हुए उपर ले जाना है फिर स्वांस और भरते हुए दुसरी तरफ जूग गए दाहिनी तरफ जूग जाना है आपने स्वांस छोड़ते हुए पहली स्टेज में आगे दुसरी तरफ बैंड किया स्वांस भरते हुए गए स्वांस छोड़कर प्राइमरी स्टेज में आगे फिर स्वास छोड़ते हुए आगे जुब जाना है आपने उसको आज भरते हुए प्राइबरी स्टेज में आ जाना है इस के लिए को आप पांस से साथ बार कीजिए मॉनिंग लैजिन इसको दूर करने के लिए बहुत यदिक लापकारी होता है स्वास भरते हुए गए स्वास छोड़ते हुए बीच में आ गई फिर इसके बाद इस एक्सराइज को करने से सुबह का आलस्पन दूर होता है और ठकान भी दूर होती है इसके बाद नेस्ट योगा भीहास हम करेंगे ब्रीधिंग एक्सराइज जो सुबह उरते ही आपको अगर बहुत अजी आलश्य आ रहा हो तो नाक के माध्यम से पूरे फेपलों तक स्वास को भरेंगे फिर मुख के माध्यम से दीरे दीरे स्वास को टूफान की बाती आवाज करते हुए छोड़ देंगे जब आप स्वास को बाहर छोड़ते हो तो आप खुदी फील करोगे कि आपका सुदा सरी रिलेक्सिकी स्टेज में आ जाता है इसको आप 5 से 7 बार कीजिए इसको करने मात्र से ही आपकी निद्रा आले शित्थकान चुटकियों में दूर हो जाता है दोस्तो इन योगा भ्यासों को अगर आप उस सुबह के समय उठकर प्रैक्टिस करते हो तो आपका सुबह का आलश्य दूर होता है और आपके पूरे सरी में चुष्टी और इस पूर्ती रहती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मेरा वीडियो पसंद आई से लाइक कीजे दोस्तों और फैमली के साथ सेर कीजे अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद